आदरणीय लालू जी वाला संस्कार है क्या Tejaswi yadav में? तो कटिहार में सात यादवों की हत्या हुई, एक संतावना एक ट्वीट तक नहीं किए तेजस्वी जी।
हाँ। तेजस्वी जी। हाँ।
लालू यादव कभी इन मुद्दों पे चूकते थे क्या? वो गरीब गुरुओं के बीच चले जाते थे, धान के रोपनी के खेत में चले जाते थे, कहीं उतर गए कहीं चढ़ गए, कुछ भी खा लिए।
हेलीकॉप्टर कहीं उतार देते थे। हाँ।
इनके जैसा कि ये बाबू सिर्फ विदेश घूमेंगे या पटना घूमेंगे या बस सरकार में मंत्रालय में बैठना चाहिए। अरे ये लोग संघर्ष देखा कब? जिसके पाँव में चप्पल नहीं हो वो ना जानता है कि खाली पैर चलने का दर्द क्या होता है, आपको ना पता है।
हाँ।
बना बनाया विरासत मिल गया, ये विरासत भी नहीं ढो पाए, नहीं ढो पाए। अभी भी वक्त है, संभल जाएं। आधा आपकी जमीन खिसक चुकी है, आधी जमीन, आधा शेष बाकी है। सारण में जो उनके पिताजी को पहचान दिया, जो क्षेत्र जो उनका पुश्तैनी माना जाता है, छपरा लोकसभा, सारण लोकसभा, उसमें सैकड़ों लोग मर गए, श्रद्धांजलि के एक फूल तक देने नहीं गए। उनकी मुआवजा तो दूर की बात है, उनके परिवार के आंसू तक नहीं पोंछने गए। तो आज आप सत्ता का भोग करने के लिए राजभवन में बंद हो जा रहे हैं, मुख्यमंत्री आवास में बंद है, उप मुख्यमंत्री आवास में बंद है, और जो आपको वोट दिया ना वो लाठी से पिटते रहे। तो कोई बात नहीं है, आने वाले वक्त में यही युवा आपको बताएंगे। अब ना आपकी जाति चलेगी ना पाती चलेगी, अब पूरे बिहार में एक जाति होगी और वो युवाओं की जाति होगी। जिस छात्र के लिए कहते थे कि पाँच पाँच हजार रुपया मुआवजा देंगे, आज उन छात्रों पे बेरहमी से लाठी मारी गई।
हम्म।
कम से कम आकर इतना ही कह देते कि अरे भाई लाठी मत चार्ज करो, भाई देखो तुम लोग ऐसा मत करो, हम इसका निदान निकालते हैं। अनंत सिंह के जगह और कोई चीज व्यक्ति विशेष की जीत थी।
व्यक्ति विशेष का जीत है। हाँ।
वहां पे मोकामा में कोई पार्टी कोई दल काम नहीं करता है, वहां सिर्फ और सिर्फ अनंत सिंह की लोकप्रियता है और वो जीतते हैं।
अच्छा। बीएसएससी के छात्र पटना के जगहों जगह पर प्रदर्शन कर रहे थे और उसके बाद में खूब जबरदस्त उनकी पिटाई हुई। और बिहार के जो मुख्यमंत्री हैं इन दिनों समाधान यात्रा पर निकले हुए, पश्चिमी चंपारण से उनकी समाधान यात्रा निकली हुई है और उसके बाद में वो पूरे बिहार का भ्रमण करने वाले हैं लगभग। इससे पहले भी बहुत जगहों पे वो भ्रमण कर चुके हैं, बहुत सारा यात्रा निकाल चुके हैं। हमारे साथ में RCP Singh के बेहद करीबी अमित सिंह जी हैं। क्या कारण है कि समाधान यात्रा निकालने चल दिए नीतीश जी?
विक्रम बैताल एक सीरियल आता था, देखे थे ना, आता था ना, बैताल कभी इसके कंधे कभी उसके कंधे, और जिसके पास चले उसका बेड़ा गर्क कर दे।
हम्म, बहुत पहले। हम्म, और जिसके पास जाता था। हम्म,
तो वही हाल हो गया है। अब किनका हाल हुआ है ये मैं नहीं बोलूंगा, वो आप आपका भी हाँ,
नहीं मैं अब कुल मिला के आप यही कह रहे हैं कि तेजस्वी जी के साथ में अगर मिल गए तो इनका भी बेड़ा गर्क हो जाएगा।
तेजस्वी जी का फिफ्टी परसेंट बेड़ा गर्क हो गया है।
क्या बात कर रहे हैं, पूरा युवाओं में करेज है, उनका जो कोर वोटर है यादव मुस्लिम साहब जय जय करता है।
आ हा हा, बहुत अच्छा। हम्म, सब से एकदम जय जय कर रहा है। तो कटिहार में सात यादवों की हत्या हुई, एक संतावना एक ट्वीट तक नहीं किए तेजस्वी जी।
हाँ। तेजस्वी जी। हाँ।
सारण में जो उनके पिताजी को पहचान दिया, जो क्षेत्र जो उनका पुश्तैनी माना जाता है, छपरा लोकसभा, सारण लोकसभा, उसमें सैकड़ों लोग मर गए, श्रद्धांजलि के एक फूल तक देने नहीं गए, उनकी मुआवजा तो दूर की बात है, उनके परिवार के आंसू तक नहीं पोंछने गए।
हाँ। हाँ।
जिस छात्र के लिए कहते थे कि पाँच पाँच हजार रुपया मुआवजा देंगे, आज उन छात्रों पे बेरहमी से लाठी मारी गई।
हम्म।
कम से कम आकर इतना ही कह देते कि अरे भाई लाठी मत चार्ज करो, भाई देखो तुम लोग ऐसा मत करो, हम इसका निदान निकालते हैं। तो आज आप सत्ता का भोग करने के लिए राजभवन में बंद हो जा रहे हैं, मुख्यमंत्री आवास में बंद है, उप मुख्यमंत्री आवास में बंद है, और जो आपको वोट दिया ना वो लाठी से पिटते रहे। तो कोई बात नहीं है, आने वाले वक्त में यही युवा आपको बताएंगे। अब ना आपकी जाति चलेगी ना पाती चलेगी, अब पूरे बिहार में एक जाति होगी और वो युवाओं की जाति होगी।
बिल्कुल।
आज के युवा घर घर में मोबाइल है, सब डिजिटल प्लेटफॉर्म से जुड़ा हुआ है। आप जैसे ऊर्जावान पत्रकार हैं, लोगों की बात उन तक पहुंचा रहे हैं, तो परिवर्तन तो होकर रहेगा। और आप मान के चलिए कि 2025 से लेकर 30 तक ये सारे 1974 में जितनी भर्तियां हुई राजनेताओं की, 74 से 85 तक ये सारे एलिमिनेट हो जाएंगे, स्वतः एलिमिनेट हो जाएंगे।
हम्म। अच्छा है।
और इनके रहमो करम पे जो लोग वर्तमान में भी पल रहे हैं वो भी नेपथ्य में चले जाएंगे।
जगह। जो चांदी के चम्मच लेके हैं?
वो तो पूर्णतः नेपथ्य में आधा चले गए हैं, आधा बाकी है।
हाँ।
आदरणीय लालू जी वाला संस्कार है क्या तेजस्वी यादव में?
नहीं है।
आप बता देते हैं क्यों नहीं?
कहीं भाषण देने जाते हैं तो बा, वही बात करते हैं, यादव फूटे वाला है, बिल्कुल उन्हीं का।
नहीं नहीं, हम वो ठीक है, नहीं नहीं ठीक है, हम बता देते हैं कि क्यों नहीं है।
हाँ हाँ हाँ।
लालू यादव जी जब सरकार में भी थे ना, शायद आपको वो वाक्य याद नहीं है, जब डॉक्टर के लड़का का छपरा में अपहरण हुआ था तो वो स्पेशली भट्टी, आर एस भट्टी को बुलाए थे और कहे क्या भाई दीजिए और एकदम ये जी, तो ये होना चाहिए।
हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल याद है। हम्म हम्म। राबड़ी देवी उस समय मुख्यमंत्री थी। हम्म।
लालू यादव कभी इन मुद्दों पे चूकते थे क्या? वो गरीब गुरुओं के बीच चले जाते थे, धान के रोपनी के खेत में चले जाते थे, कहीं उतर गए कहीं चढ़ गए, कुछ भी खा लिए।
हेलीकॉप्टर कहीं उतार देते थे। हाँ
इनके जैसा कि ये बाबू सिर्फ विदेश घूमेंगे या पटना घूमेंगे या बस सरकार में मंत्रालय में बैठना चाहिए। अरे ये लोग संघर्ष देखा कब? जिसके पाँव में चप्पल नहीं हो वो ना जानता है कि खाली पैर चलने का दर्द क्या होता है, आपको ना पता है।
हाँ।
बना बनाया विरासत मिल गया, ये विरासत भी नहीं ढो पाए, नहीं ढो पाए। अभी भी वक्त है, संभल जाएं। आधा आपकी जमीन खिसक चुकी है, आधी जमीन, आधा शेष बाकी है, वो भी समाप्त हो जाएगा।
लेकिन 2000 2020 का चुनाव तो अपने दम पे जीते थे तेजस्वी, जो जो भी सीट आया था।
2020 में क्यों जीते थे?
हाँ।
वो मुखरता से पब्लिक का बात रखते थे, छात्रों की बात के हित की बात करते हैं, विपक्ष में थे, जो जो भी ट्विटर बॉय थे, फेसबुक बॉय थे, जो भी बॉय थे, कम से कम पब्लिक की बात रखते थे।
क्यों? हाँ। विपक्ष में थे, ट्विटर बॉय थे। हाँ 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 हाँ।
आज क्या हो गया? सांप सूंघ गया। बारह बजे रात में डीएम को फोन करते थे गर्दनीबाग पार्क से दस बजे, और आज छात्रों को मार के सिर फोड़ दिया गया। तनिक भी समझ में आया कि वो यंग लड़का है, अगर कोई medical injury for future for ever life के लिए अगर उसको मिल जाता है तो क्या होगा तेजस्वी जी? अभी एक यूथ हैं, तो यानी आप यूथ कहने के लिए यूथ हैं, आप सत्ता भोगी हैं। मैं स्पष्ट तौर पे कह सकता हूं कि आप सत्ता भोगी हैं, आप सुख भोगी हैं, आप जन के लायक नहीं हैं, ये नहीं है जनता के लायक।
हम्म। जनता के लायक नहीं। 2025 में सब।
तो अभी कुढ़नी उपचुनाव, चुनाव, गोपालगंज उपचुनाव, मोकामा उपचुनाव, बता दिया ना कि आपका वोट कहाँ गया सात पार्टी।
मोकामा तो जीते ना जी।
अरे भाई वो तो अनंत सिंह खुद अपने बदौलत जीते, अनंत सिंह का वोट था वहाँ, अनंत सिंह के जगह और कुछ व्यक्ति विशेष की जीत थी।
हाँ। अच्छा। व्यक्ति विशेष का जीत है। हाँ।
वहाँ पे मोकामा में कोई पार्टी कोई दल काम नहीं करता है, वहाँ सिर्फ और सिर्फ अनंत सिंह की लोकप्रियता है और वो जीतते हैं।
अच्छा।